इंची टेप, देखरें हैं आप, इंची टेप, अब आप सोच रो, वेट गेन में इंची टेप का क्या काम है, वेट बशिन का तो समझ में भी आता है, लेकिन इंची टेप का क्या यूज है, आज मैं आपको इसका यूज बताती हूँ, कि आप अपनी वेट गेन जर्णी में इसका कैसे use कर सकते हो sometimes क्या होता है हम diet ले रहे हैं हम खूब exercise कर रहे हैं अच्छे से workout कर रहे है full body workout कर रहे है weight gain के लिए ठीक है तो आपका वजन नहीं बढ़ रहा आप daily वजन तोर रहे हो लेकिन वजन आपका बढ़ नहीं रहा है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है आप motivated नहीं हो रहे है आप demotivate हो रहे हो तो उस case में क्या होता है हमारी body पे वजन इतना ज़्यादा नहीं बढ़ता है इतनी तेजी से होता क्या है जो हमारी workout करने पर muscles बढ़ने लगती है तो जो हमारे हाथों के या किसी भी body part के आपको क्या करना है पहले inches ना पेनी कि कितने inch का आपका hand है अभी और आप अगर seriously workout कर रहे हो daily workout कर रहे हो तो आप देखोगे कि ये inches आपकी बढ़नी शुरू हो जाएंगी तो आप क्या करो अपने आपको motivate रखने के लिए ये inchi tape घर में रखो और अपने body parts को नापना शुरू करो कभी आप shoulder नापो, कभी आप हाथ कभी आप अपनी कमार breast, पेट पैरो की, थाई की muscles, तो हो सकता है आपकी weight बशेट पर आपका weight उतना ही आए पर आप देखने में बलकी लगने लगोगे, थोड़े गोल-गोल लगने लगोगे, क्यों लगने लगोगे क्योंकि आपकी muscles build हो रही है, muscles gain हो और उसका पता कैसे चलेगा आपको, जब आप अपनी body को inchi tape से नापो तो अपनी body को inchi tape से जगहा जगहा से, इस तरीके से जब हम वजन कम करते हैं तो कितनी बार बहुत सारे ओर तो करना वजन उतना ही देखता है weight machine पर, लेकिन उनके जो inches होते हैं belly fat होता है, या कहीं से भी उनके inches कम होने लगते हैं वो देखने में slim लगने लगती है लेकिन weight उनका same उतना ही होता है same उसी तरीके से weight gain में भी ये बात आती है जब आप वजन तोलते हो तो आपका weight increase होते हैं आपको नहीं दिखेगा but you look bulky and आपके inches आपके inches बढ़ने शुरू हो जाएगे correct? समझे आप मेरे बात तो आज ही इंची टेप लेकर आओ घर पर और अपने inches नापना शुरू करो तो आपको distance पता चलेगा आप motivate होगे कि वाओ मेरे इतने inches बढ़ गए हैं अब मेरे इस पार्ट के इतने inches बढ़ गए हैं तो आपको पता चलेगा कि मैं कहा कहां मेरे को workout करना है तो अब आप समझें कि inchi tape का weight gain में आपको कैसे use करना है साथ ही साथ में कुछ और tip देती हूँ आपको जिससे ये weight gain journey ना और smooth हो जाएगी देखो मैंने अपरा weight खुद gain किया है घर पे रहन के किया है बिना gym के किया है अपनी Indian food से क्या है मतलब veg food से क्या है जब मैं कर सकती हूँ तो आप भी कर सकते है इसलिए demotivate होने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है कोशिश करते रो तभी आप अपनी मंजिल पे 100% पहुँच जाओगे कुछ परिशानी जो आपको फीस करनी पड़ सकती है उनका solution भी मैं आपको देती हूँ देखो जब आप over eating करते हो तो क्या होगा आपको आपको digestion में problem होगी आप खाना अच्छे से digest नहीं कर पाऊगे तो आप चाच लो लंच में एक लास आप चाच लो ओवर इटिंग करनी पर कितनी बार constipation, bloating और इस तरह की चीज़े हो जाती है लेकिन अगर आप दो बार washroom जाओगे आप खाना भी जादा खा पाऊगे और आपको ये सब चीज़े भी नहीं होगी तो ये दो थी important tip वाला bonus tip आप कह सकते हो तो इन सब बातों का आप ध्यान रखो इस तम जैसे सर्थिया है तो खूब सारा घर में sweets बनाओ, halwa बनाओ, laddo बनाओ वो सब खाओ, homemade sweets बनाके खाओगे तो वो healthy fat देंगे आपको ना कि आपका belly fat देंगे जो personality आपके with exercise आएगी weight gain करने पर वो personality आपके सिर्फ खाखा के नहीं आएगी खाने से सिर्फ आपका belly निकलेगा आपकी muscles विल्कुर भी built नहीं होगी तो वजन बढ़ाना है तो exercise तो regular 45 minute at least आपको करनी होगी consistency ऐसी चीज होती है कि अगर आप उसे regular करते हो आप exercise करते हो आपको दिखाई देगा if you have any doubt तो मैं आपके साथ हूँ आप मुझे whatsapp कीजिए instagram पर follow कीजिए कोई भी query कोई भी doubt होता है वहाँ आप मुझे पूर सकते हैं आप मेरा weight gain program join करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं वीडियो अगर थोड़ी भी useful लगे आपके काम आए तो एक like करना share करना और चैनल को subscribe करें बीना मल जाना thank you so much bye